कैसे हो बच्चों? बच्चों, आज हम पाठ पढ़ेंगे लिंग। लिंग। बच्चों, लिंग दो प्रकार के होते हैं, एक स्त्रीलिंग और दूसरा पुल्लिंग। कितने प्रकार के होते हैं? लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। चलो बच्चों, अब हम लिंग की परिभाषा पढ़ते हैं। संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री जाति या पुरुष जाति के होने का पता चले उसे लिंग कहते हैं। देखो बच्चों, एक बार फिर से रिपीट करती हूँ। संज्ञा के जिस शब्द, जिस रूप से उसके संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री जाति या पुरुष जाति के होने का पता चलता है उसे लिंग कहते हैं। ये बच्चों लिंग की परिभाषा है, है ना, कि हमें कैसे पता चलेगा कि लिंग क्या होते हैं। तो जिससे हमें स्त्री और पुरुष जाति के होने का पता चलता है जिन शब्दों से, उसे उन शब्दों को लिंग कहते हैं। ठीक है बच्चों, देखो लिंग के भेद। लिंग के दो भेद होते हैं, एक पुल्लिंग और दूसरा स्त्रीलिंग। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। बच्चों लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। अब देखो पुल्लिंग की परिभाषा। जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उन शब्दों को पुल्लिंग कहा जाता है। जिन से पुरुष जाति का बोध होता है उन शब्दों को पुल्लिंग कहा जाता है। जैसे पिता, राजा, घोड़ा, कुत्ता। देखो बच्चों, ये पुल्लिंग शब्द हैं। जैसे पिता, राजा, घोड़ा और कुत्ता, ये क्या है बच्चों? ये पुल्लिंग शब्द हैं। पुल्लिंग शब्दों से हमें पता चलता है कि ये सब पुल्लिंग है। इन्हीं शब्दों से तो पता चल रहा है हमें। यदि इनकी जगह मोर, मोरनी होता, मोरनी होता तो हम उसे पुल्लिंग नहीं कहते, उसे क्या कहते हम? हम उसे स्त्रीलिंग कहते। ठीक है बच्चों, अब देखो स्त्रीलिंग। जिन संज्ञा शब्दों से उनके स्त्री जाति होने के, स्त्री जाति के होने का पता चलता है उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जिन संज्ञा शब्दों से उनके स्त्री जाति के होने का पता चलता है उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे लड़की, अध्यापिका, शेरनी, वधू और नौकरानी आदि। क्या क्या है बच्चों? लड़की, अध्यापिका, शेरनी, वधू, नौकरानी आदि। अब देखो बच्चों, नीचे लिखे शब्दों के पुल्लिंग और स्त्रीलिंग रूपों को पढ़िए और समझिए। देखो, ये इनके पुल्लिंग शब्द हैं और ये इनके स्त्रीलिंग हैं। जैसे शिक्षक, शिक्षिका, राजा, रानी, मामा, मामी, ये बच्चों इस तरह से इनके स्त्रीलिंग बन जाते हैं। पहले हम पुल्लिंग शब्द पढ़ते हैं। शिक्षक, राजा, मामा, बेटा, नाना, पुत्र, दादा, मुर्गा, घोड़ा, चाचा, सेठ। ठीक है बच्चों, अब हम स्त्रीलिंग पढ़ते हैं। शिक्षिका, रानी, मामी, बेटी, नानी, पुत्री, दादी, मुर्गी, घोड़ी, चाची, सेठानी। देखो बच्चों, हमने ये क्या है, ये क्या पढ़े हैं? नीचे लिखे शब्दों के पुल्लिंग और स्त्रीलिंग रूपों को पढ़िए और समझिए। बच्चों, इसी तरह से और बहुत सारे शब्द होते हैं। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के बहुत सारे शब्द होते हैं, जैसे राजा, रानी, लड़का, लड़की, आदमी, औरत, बैल, गाय, घोड़ा, घोड़ी, ऊँट, ऊँटनी, पिता, माता, मामा, मामी, बेटा, बेटी, बालक, बालिका, भाई, बहन, चाचा, चाची, नाना, नानी, दादा, दादी। इस प्रकार से बच्चों ये शब्द हैं और इनके और भी शब्द हैं, जैसे बैल, गाय, गायक, गायिका, राजा, रानी, माली, मालिन, शेर, शेरनी, मामा, मामी, चाचा, चाची, दादा, दादी, नाना, नानी, लड़का, लड़की। देखो बच्चों, अभी हमने बताया कि जिन शब्दों से स्त्री या पुरुष जाति का होने का पता चलता है उसे लिंग कहते हैं। अब बच्चों, आपको ये सब पर, सारी परिभाषाएँ आपको याद करनी है और अपनी कॉपी में भी लिखनी है। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।